Hey everyone, welcome back. हाजिर हूँ आपके लिए लेकर एक ऐसी कहानी जो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। यह हमें देवता, इंसान और राक्षस की एक ऐतिहासिक कहानी दिखाई गई है जो कि साउथ कोरिया की फेमस जगह जेजू आइलैंड पे बेस्ड है। इस ड्रामा का नाम है दी आइलैंड। कहानी की शुरुआत में बताया जाता है, सालों पहले की बात है, पृथ्वी के सारे जीव जंतु एक साथ हारमोनी में रहते थे। तामरा नाम की जगह में, पर यह हारमोनी ज़्यादा दिन नहीं रही। देवताओं और जीवों के बीच एक बहुत बड़ी जंग हुई। जीव जंतु में राक्षस खासकर शामिल थे। एक अनजान चीज़ इस जंग को शुरुआत से देख रही थी और फिर देवताओं ने अपने 46 बच्चों की मदद से इस जंग को ख़त्म कर दिया। सारे डीमंस को नर्क में कैद कर दिया गया एंड देवताओं के हर एक बच्चे को स्टोन स्टैचू के फॉर्म में वहाँ एक गार्जियन बना दिया गया। इन स्टैचूज को कोरिया में हारियोबांग कहा जाता है। एंड एक्चुअली ये बात आज भी कोरिया में मानी जाती है कि जेजू आइलैंड पे मौजूद ऐसे स्टोन स्टैचूज भगवान के बच्चों के हैं जो उनकी रक्षा करते हैं। इसके बाद हम एक कपल को देखते हैं जो अपने वेडिंग शूट के लिए जेजू आइलैंड के पहाड़ की चोटी पे आए थे। वहाँ उनके साथ वाला फोटोग्राफर बताता है ये जगह इतिहास की माने तो बहुत महत्व रखती है। वो ये भी कहता है, मुझे उन बच्चों के लिए बहुत बुरा लगता है जिन्हें स्टैचू बना दिया गया। सिर्फ इन डीमंस को रोकने के कारण उन बच्चों की ज़िंदगी कैद हो गई, वरना वो राक्षस बाहर निकल जाएंगे। अचानक वहाँ की बातों के बीच ये चीज़ सच में हो जाती है एंड हम देखते हैं फोटोग्राफर जब सामने देखते हैं तो ब्राइड और ग्रूम दोनों ही गायब हो गए थे। एंड जैसे ही वो पीछे मुड़ते हैं तभी वो दोनों एक डीमन में तब्दील हो गए थे और उस फोटोग्राफर को वो मार देते हैं। हमें समझ आता है नर्क का द्वार अब खुल गया है एंड डीमंस आज़ाद हो चुके हैं एंड जिनको भी वो मारते हैं वो भी उनकी तरह डीमंस बन जाते हैं। तभी अचानक एक तलवार उस पोजेस्ड फोटोग्राफर को ख़त्म कर देती है एंड हम देखते हैं एक सूट पहने शख्स को जिसके पास असाधारण शक्तियाँ थीं। इसके ठीक अगले सीन में हम एक यंग प्रीस्ट को देखते हैं, योहान, जो इटली में थे एंड वो काफ़ी मॉडर्न टाइप के थे। म्यूजिक लगाकर वो काम कर रहे थे। दूसरी तरफ हम सीनियर प्रीस्ट को देखते हैं एंड वो अपने साथी से कहते हैं, जाकर योहान को बता दो कि दरवाज़ा अब खुल चुका है। योहान वहीं दूसरा एग्जॉर्सिज्म करा था एंड बहुत कम उम्र में ही वो बहुत माहिर हो गया था। इसके बाद हमें कहानी की फीमेल लीड मीहो को दिखाया जाता है। वो देहान ग्रुप के प्रेसिडेंट की इकलौती बेटी थी एंड होने वाली प्रेसिडेंट भी, लेकिन इसमें उसकी कॉम्पिटिटर थी उसकी आंट, जो खुद भी एक बहुत ही बड़ी शेयर होल्डर थी। हमें पता चलता है मीहो सच में अपने काम को लेकर पैशनेट है एंड बहुत ही टैलेंटेड भी। वो रिपोर्टर से अच्छे से डील करना जानती है एंड बिजनेस में रिजल्ट्स भी ला कर दिखाती है, जिससे उसके फादर मिस्टर प्रेसिडेंट बहुत खुश रहते हैं। लेकिन आंट ये देख बिल्कुल भी खुश नहीं थी। वो कहती है, मैं तुम्हें आसानी से प्रेसिडेंट की पोजीशन लेने नहीं दूंगी। अब घर लौटते हुए अचानक एक कार उनसे जानबूझकर टकरा जाती है। ड्राइवर बाहर निकलते हैं तो सामने की कार से दो बड़े साइज से बंदे निकलते हैं जो ड्राइवर को उल्टा फंसा रहे थे। एंड ये देख मीहो बाहर निकलती है और कहती है, ये हमारी गलती है, हम चलते हैं। पर तभी वो नहीं रुकते तो मीहो एक को उठाकर पटक देती है। वो फिजिकली बहुत ही स्ट्रांग थी एंड मूव्स भी जानती थी। तभी हम देखते हैं दूसरा वाला बंदा सब कुछ रिकॉर्ड कर अपने दोस्त के साथ तुरंत वहाँ से भाग निकलता है। हमें समझ आता है ये सब कुछ उनका प्लान था एंड इस प्लान के पीछे आंट शामिल थी।
एंड ये रिकॉर्डिंग अब पब्लिक हो जाती है एंड लोग अब देहान ग्रुप का बहिष्कार करने लगते हैं, क्योंकि लोगों को तो ये लग रहा था कि इतने बड़े कंपनी की प्रेसिडेंट की बेटी आम लोगों पर जुल्म कर रही है। मिस्टर प्रेसिडेंट बहुत नाराज़ थे और वो कहते हैं, कुछ दिनों के लिए तुम लोगों की नज़रों से दूर चली जाओ। मिहो को बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन ना चाहते हुए भी वो मान जाती है। प्रेसिडेंट उसे जेजू आइलैंड भेज देते हैं अपने खास बटलर मिस्टर जैंग के साथ, जहाँ फिलहाल वह स्कूल में पढ़ाने का काम करेगी, ताकि इससे उसकी रेप्यूटेशन भी अच्छी हो जाए। फिर जेजू आइलैंड एयरपोर्ट पर उतरने के बाद अचानक बहुत सारे रिपोर्टर्स उन्हें घेर लेते हैं, तो ड्राइवर उन्हें रोककर मिहो के बाहर जाने का रास्ता बनाता है। जब एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही मिहो को एक अजीब एहसास होता है, मानो जैसे ये जगह उसे कब से बुला रही हो एंड उसका यहाँ आने के पीछे कोई गहरा मकसद हो। जैसे वो कार तक पहुंचती है, अचानक एक डीमन उस पर हमला कर देता है। वो घबरा कर ट्रक के अंदर छिप जाती है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है, लेकिन वो डीमन ट्रक फाड़ देता है एंड हम देखते हैं तभी वही सूट वाला आदमी आकर अगले सीन में मिहो की आंख अपने नए घर पे खुलती है एंड ड्राइवर बताते हैं तुम हमें पार्किंग लॉट पे बेहोश मिली एंड किसी ने भी वहाँ उस सूट वाले आदमी को नहीं देखा था। मिहो इसी सोच में थी कि आखिर वो कौन था। हमें उस बंदे को दिखाते हैं जिसे एक ओल्ड लेडी बताती है कि वो आ गई है। उसे पता नहीं है कि वो कौन है। शायद उसे अब तो रियलाइजेशन नहीं हुई। तभी हमें सालों पहले का दृश्य दिखाया जाता है। एक मंक और उनके कुछ साथी आपस में बात कर रहे थे कि जगह तामरा है, एक होली साइट जहाँ इविल स्पिरिट का आगमन हो रहा है एंड इन इविल स्पिरिट्स को रोकने के लिए ह्यूमन कैपेबिलिटीज इनफ नहीं है, इसलिए वो एक इविल मॉन्स्टर जिसे लस्ट डीमंस कहते हैं उसकी ब्लड से एक नाइफ पे लगा कुछ आम बच्चों पे स्टैब करते हैं ताकि उनके पास उन लस्ट डीमंस की पावर आ जाए। अगले दिन सिर्फ दो बच्चे से जिंदा बचे थे और वो थे इंसानियत की आखिरी उम्मीद उन लस्ट डीमंस के खिलाफ। इनका नाम था वैन और गंगटैन एंड इन्हें हाफ ह्यूमंस और हाफ डीमंस कहा जाने लगा। ये कभी मर नहीं सकते थे एंड इसके बाद वहाँ उनसे बहुत ज़्यादा अभ्यास कराया गया। यही नहीं, उन्हें जिस सिचुएशन में रखा जाता था वो बहुत ही ज़्यादा मिजरेबल थी। तभी हम देखते हैं उन दोनों में से एक वैन की लव इंटरेस्ट का ही पुनर्जन्म मीहो है एंड वैन और कोई नहीं बल्कि वही सूट पहनने वाला बंदा था जिसने मीहो की जान बचाई। प्रेजेंट में वो लोग तामरा हाई स्कूल में जाते हैं। प्रिंसिपल बहुत खुश थे क्योंकि मर्जर के साथ बहुत से नई फैसिलिटीज़ स्कूल में ऐड किए जा रहे थे एंड वहाँ पर मिहो को वो लोग स्कूल की काउंसलर बना देते हैं। वहाँ हम ये भी देखते हैं कि मिहो की बचपन की दोस्त उस स्कूल की एक टीचर थी। इसके बाद मिहो ड्राइवर के साथ लौट रही थी जहाँ उसे खबर मिलती है आंट उसके पीछे कंपनी में अपना कंट्रोल बहुत ज़्यादा स्थापित करी है एंड तभी उसे पता चलता है आंट की इसमें मदद मिहो का ही ड्राइवर करा था। मिहो ड्राइवर को अपनी फैमिली की तरह मानती थी, लेकिन ये देख उसका दिल टूट जाता है एंड कार की चाबी वहीं छोड़ वो पैदल वापस आने लगती है। तभी हम गौर करते हैं कि वही लस्ट डीमन उस ड्राइवर पर अटैक कर उसे पजेस कर लेता है एंड वो ड्राइवर मिहो के सामने आ गया था और वो उसे मारने वाला था। तभी वो सूट वाला शख्स तभी वैन वहाँ दोबारा आकर मिहो को बचा लेता है एंड यहाँ जो एक्शन सीक्वेंस होती है वो बहुत ही ज़्यादा कूल थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं योहान को जो इटली से कोरिया आ गया था। वो बटलर जैंग का नेफ्यू था एंड दस साल की उम्र में ही इटली में एक फैमिली ने उसे अडॉप्ट कर लिया था, जहाँ पर वो बाकी बच्चों के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट था। इसके बाद बटलर जैंग कॉल देख तुरंत ऑफिसर्स के साथ मिहो के पास आ जाते हैं।
मियो ऑफिसर्स के सामने डीमंस का नाम लेती है, जिस पे वो लोग उसे ही पागल समझ रहे थे। इसके बाद मिहो को वो लोग घर लेकर आ जाते हैं, जहाँ वो काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी और वो यहाँ से भागने का सोचती है। वो एयरपोर्ट आ जाती है सोल की फ़्लाइट लेने के लिए, लेकिन वहाँ ऑफिसर्स उसे रोक लेते हैं एंड कहते हैं कि सीनियर ऑफिसर आपसे बात करना चाहते हैं। तभी हमें दिखाया जाता है कि senior officer already lust demon बन चुके थे और वो उस पर हमला कर देते हैं। जब तक बाकी ऑफिसर्स उनसे लड़ रहे थे तब तक मिहो कार लिए भाग निकलती है, लेकिन वो लस्ट डीमन उसका पीछा नहीं छोड़ता। रास्ते में कार ही पलट जाती है एंड मिहो भागते भागते एक खाली जगह पहुंचती है, जहाँ पर वैन दोबारा आकर उसकी जान बचा लेते हैं। वो दिखाते हैं इन डीमंस को मारने पर वे कैसे पत्थर में तब्दील हो जाते हैं। मिहो कहती है, आप हमेशा मेरी जान क्यों बचाते हैं? इस बीच योहान इन्हीं डीमंस और डीमंस को मारने वाले पे जांच करा था। हमें पता चलता है बटलर जैंग और योहान को इस बारे में बहुत कुछ पता था एंड वहाँ वो लोग आपस में किसी भविष्यवाणी का भी जिक्र करे थे। दूसरी तरफ घर पे मिहो काफ़ी डरी हुई थी, तो वैन खिड़की से अंदर आता है। हमें पता चलता है हमें वहाँ पर पता चलता है इनके पास न सिर्फ असाधारण शक्तियाँ थी बल्कि ये सालों से जिंदा थे। एक फ्लैशबैक में हम देखते हैं कि मिहो ने पिछले जन्म में मंक और उनके साथियों से वैन और गंगटैंग को बचाया था, क्योंकि जैसी कंडीशन में उन्हें वो लोग रख रहे थे वो बहुत ही बुरी थी। मंक के कब्जे से वो तीनों भाग तो निकलते हैं लेकिन ज़्यादा दूर जा नहीं पाते। बीच में ही मिहो बेहोश हो गई थी एंड इसी वजह से उन्हें वापस लौटना पड़ता है, जहाँ पर उन्हें दोबारा पकड़ लिया जाता है। आज रीबर्थ में वो लड़की तो सब कुछ भूल चुकी थी, इसलिए वैन को बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि वो उससे प्यार करते थे। वह वो वैन से कहती है, मेरे पास बहुत सारे पैसे हैं, क्या आप मेरे बॉडीगार्ड बन सकते हो? मुझे आप इन डीमन से बचाना एंड मैं आपको बहुत सारे पैसे से मालामाल कर दूंगी। वो कहते हैं, मैं पैसों के लिए काम नहीं करता। फिर वो उसे सुला देते हैं एंड अगले दिन उठते ही वो देखती है कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर दिया, लेकिन वहाँ पर पैसे मेंशन नहीं किए थे, जिस पे वो सोचती है मतलब मुझे इन्हें मुंह मांगी कीमत देनी होगी, ये कुछ ज़्यादा नहीं हो गया। इसके बाद हम फ्लैशबैक में देखते हैं मिहो को वैन ने ही पिछले जन्म में जान से मारा था। अब अगली सुबह में दिखाते हैं मिहो वैन को बटलर जैंग से मिलवाती है एंड बटलर उसे पहले से ही जानते थे एंड बटलर उसे देखते ही पहचान जाते हैं, लेकिन कुछ नहीं कहते। इसके बाद वो वैन के साथ स्कूल आ जाती है एंड बटलर जैंग उन ओल्ड लेडी के पास जाते हैं, जहाँ हमें पता चलता है जैंग पहले एक प्रीस्ट थे जिन्होंने कसम खाई थी लस्ट डीमंस को हराने की, पर बाद में लस्ट डीमंस उनकी जान के पीछे पड़ गए थे एंड उनकी जान वैन नहीं बचाई थी। वहाँ पर वो मिहो और वैन के बारे में एक भविष्यवाणी की जिक्र भी करते हैं, क्योंकि उन्हें डर था कहीं वैन पिछले जन्म की तरह इस बार दोबारा मिहो को ना मार दे। स्कूल में हम देखते हैं एक लड़की ब्यूमजू क्लास अटेंड किए बिना ही बाहर चली जाती है। वो अपनी दोस्त सूर्यों के पास जाती है जिसके प्राइवेट फोटोज उसके बॉयफ्रेंड ने ले ली थी और वो उसे डरा रहा था। यही नहीं, उसने सूर्योन को हार्म भी किया था एंड घर पे स्कूल पे कहीं भी कोई सूर्योन की मदद नहीं करता। जिस पे ब्यूमजू कहती है, मेरी दादी से मैंने एक कहानी सुनी है। उसकी दादी वही ओल्ड लेडी थी। वो बताती है बेंजवेल की आत्मा से प्रे करो, वो पहले के ज़माने में कमज़ोर औरतों की मदद करती थी बदला लेने में, लेकिन बेंजवेल की मदद के बदले वो तुमसे कुछ बहुत बड़ा लेती है।
कोई और चारा ना देख सूर्यन बेंजुअल से प्रार्थना करने लगती है। दूसरी तरफ योहान और मीहो एक दूसरे से मिलते हैं और एक दूसरे को देख दोनों डर गए थे, क्योंकि दोनों को लग रहा था ये घर में वो और बटलर जैंग अकेले हैं बस। वह वो दोनों बहुत ड्रिंक्स करते हैं एंड बातें करते हैं। मीहो को विश्वास नहीं होता ये बंदा कोई प्रीस्ट है। एंड वह योहान की मुलाकात वैन से भी होती है। चाहे योहान वैन के सामने ऐसे एक्ट कर रहा था जैसे वो उसके बारे में सब कुछ जानता हो, जिस पे वैन कहते हैं इंसानों की आदत होती है सब कुछ जानने की, क्योंकि अनजान चीज़ का डर उन्हें सोने नहीं देता, लेकिन मुझ पर ये मत आजमाना। वहीं फिर अगली सुबह मीहो और वैन के साथ आज योहान भी स्कूल आ रहा था। रास्ते में वैन को कुछ अजीब लगता है तो वो कार से उतर कर जंगल में चला गया था। एंड यहाँ मीहो चिल्लाते रह जाती है कि कॉन्ट्रैक्ट का क्या हुआ, अगर कुछ भी हुआ तो पैसे नहीं दूंगी। योहान कहता है मैं हूं ना, मैं इटली में रोज इन स्पिरिट से डील करता था, फिक्र मत करो। स्कूल आते ही अचानक उनकी कार के आगे ब्यूमजू आ जाती है और मदद मांगती है एंड वो दोनों उसके साथ सूर्य उनके घर जाते हैं। जब उसकी मदर बताती है वो कमरे से बाहर नहीं निकल रही। योहान अंदर जाता है और स्पेल्स का यूज़ कर किसी तरह वो सूर्यन को पोजीशन से बाहर निकाल रहा था। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम वैन को देखते हैं जो जंगल के बीचों बीच एक बड़ा होल देता है। ये देख ऐसा लग रहा था किसी पेड़ को यहाँ से निकाल कर हटाया गया हो, जैसे बेंचुअल की आत्मा इस पेड़ में ही कैद थी। ये देख एक पल के लिए वैन भी एकदम डर गए थे। तभी पीछे से उन्हें एक वाइट हेयर वाला शख्स देख रहा था। वो एक इनविजिबल वॉल बनाकर उन्हें नोटिस कर रहा था एंड फिर वो चला जाता है। दूसरी तरफ हम योहान और मीहो को देखते हैं जो सूर्य उनके कमरे से एक दूसरी दुनिया में आ जाते हैं, जैसे सूर्य उनकी आत्मा कैद थी उस स्पिरिट के साथ, जिसे स्पिरिट ऑफ फॉरेस्ट भी कहा जाता है, जो बदला लेती है। एंड वहाँ हमें समझ आता है कि वो वाइट हेयर वाला शख्स भी इसी सीक्वेंस में ही आज़ाद हुआ होगा। तभी वहाँ वैन भी आ जाता है क्योंकि उस जगह पे एक लस्ट डीमन भी था। जैसे मीहो जहाँ भी जा रही थी वहाँ पर लस्ट डीमन बार बार आ जा रहा था क्योंकि वो इस भविष्यवाणी से जुड़ी हुई थी। अब वहाँ दोबारा से एक बहुत ही अमेजिंग एक्शन सीक्वेंस होती है जिसके एंड में वो लोग सूर्यन को बचा लेते हैं एंड वो स्पिरिट को वहीं छोड़कर बाहर आ जाते हैं। सूर्यन को जिंदा बचाने में सबसे ज़्यादा मदद मीहो की थी। मीहो सूर्यन से वहाँ रिलेट कर पा रही थी एंड उसके साथ इनजस्टिस होता देख वो बटलर जैंग के साथ मिलकर सूर्यन के बॉयफ्रेंड यून को पकड़वाने की कोशिश करती है। लेकिन यून की फैमिली जेजू आइलैंड की बहुत ही इन्फ्लुएंशियल फैमिली थी तो ये इतना आसान नहीं था। लेकिन फिर हम देखते हैं एक लस्ट डीमन ही यून को आकर उसके घर पे मार देता है। फिर अगले सीन में स्कूल में वही ओल्ड लेडी की मुलाकात मीहो से होती है। हमें पता चलता है पिछले जन्म में ये मीहो की मदर थी एंड फिलहाल वो इस गांव की सबसे ओल्ड शख्स है एंड ब्यूमजू उनकी ही ग्रैंड डॉटर थी। वह मीहो वैन और ओल्ड लेडी को क्लोज देख बाद में वैन से रेस्टोरेंट में खाना खाते हुए इस बारे में पूछती है। वैन कुछ भी नहीं बताता क्योंकि मीहो को आइदर सब कुछ खुद ही याद आएगा या बताकर भी कोई फायदा नहीं। बाद में मीहो को खबर मिलती है कि यून मारा गया। उसे शक होता है कहीं यून को वैन ने तो नहीं मारा। वैन कहता है मैं इंसानों को कभी नहीं मारता क्योंकि मैं खुद भी एक इंसान नहीं हूँ। मीहो के जाने के बाद वैन से बात करने योहान आता है। योहान कहता है मुझे तुम पर यकीन नहीं कि तुम मीहो की रक्षा कर सकते हो। जैसे भविष्यवाणी के मुताबिक वैन दोबारा मीहो को जान से मार देगा एंड मीहो एक कड़ी है जो इंसानों को डीमन से बचा सकती है, इसीलिए योहान वो वैन से फाइट करता है एंड हमें दिखाया जाता है योहान के पास भी सुपर नेचुरल पावर्स थी।
लेकिन वैन हद से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था और वो उसे बुरी तरह हरा रहा था। पर योहान उसे ट्रिक कर अपनी जाल में फंसा लेता है और कहता है, तुम भी एक लस्ट डीमन हो और मैं तुम्हें वैसे ही मार दूंगा। लेकिन तभी वैन अपने डीमन फॉर्म में आकर योहान को हवा में उड़ा देता है। बाहर आवाज़ें सुन मिहो तुरंत ऊपर आती है और उसे सामने दोनों लड़ते हुए देखते हैं। वो एकदम डर जाती है। वैन योहान को वहीं छोड़ मिहो पे वार करने जा रहा था, क्योंकि डीमन फॉर्म में वो बाकी राक्षसों की तरह ही था। हमें दिखाया जाता है पास्ट में बिल्कुल ऐसे ही वैन ने मिहो को मारा था एंड इस जन्म में भी वो बिल्कुल यही करने वाला था। लेकिन तभी हम देखते हैं वो नाइफ को मिहो की जगह अपने हाथ पे मार लेता है, जिससे मिहो की जान बचाती है। वो अचानक वहाँ बेहोश हो जाती है एंड वैन वहाँ से चला जाता है। वो आइसोलेशन में खुद को बंद कर लेता है और बाहर नहीं निकलता। उसे लग रहा था उसने दोबारा वही किया जो उसने पहले किया था। दूसरी तरफ बटलर जैंग योहान से कहते हैं, तुम ऐसे ही वैन पे शक नहीं कर सकते, जिस बात को योहान नहीं मानता। दूसरी तरफ बटलर जैंग योहान को समझा रहे थे कि वैन दोबारा मिहो को नहीं मारेगा, पर योहान को इस बात पर यकीन नहीं था। अब अगले दिन से वही मिहो का बॉडीगार्ड बन जाता है। मिहो अगली सुबह सबसे पहले वैन से मिलने चाहती है, लेकिन वो कहता है, मैं तुम्हें दूर से ही देखूंगा पर करीब नहीं आऊँगा। वो कहती है, मुझे तुम पर विश्वास है, तुमने एक बार हमला किया लेकिन कई बार मेरी जान बचाई है, तुम खुद पर विश्वास तो करके देखो। फिर वो योहान के साथ स्कूल आ जाती है, जब उसकी फ्रेंड बताती है उसकी अगले हफ्ते शादी है एंड वो उसे अपने फियांसे के रेस्टोरेंट पे इनवाइट करती है। स्कूल पहुंचने के बाद वो दोनों सूर्यन और ब्यूमजू से मिलते हैं, जो उन्हें थैंक यू कहती है सारी मदद के लिए। एंड मियो वहाँ सूर्यन से खास कर कहती है, अब यूँ नहीं है तो तुम अपने घाव को वक्त के साथ ठीक होने दो। फिर अगले सीन में हम न्यूज़ में देखते हैं दो टूरिस्ट को जेजू आइलैंड के पहाड़ पे मार दिया गया था। उनकी बॉडी पे बारह कट के निशान थे एंड उनके ऑर्गन्स भी किसी ने निकाल लिए। वैन ये सुन तुरंत पास वाले हॉस्पिटल पे जाता है बॉडी देखने एंड उस पर लगे कट्स देख वो कहता है, कंगटैन ये तुम्हारा काम है। हमें समझ आता है वैन के अलावा जिस दूसरे बच्चे को सालों पहले मॉन्क ने पावर्स दिलवाई थी, कंगटैन वही है एंड वो दोबारा जाग चुका है। यहाँ मैं आपको बता दूं, वैन और कंगटैन दोनों भाई थे। दूसरी तरफ योहान और मिहो को देखते हैं जो घर आ जाते हैं। मिहो को पता चलता है योहान का एक बड़ा भाई भी है जिससे वो बचपन में ही अलग हो गया था एंड कई सालों से वो उसे ढूंढ रहा है। मिहो कहती है, हमारी कंपनी की एक बड़ी टीम है, हम उनसे तुरंत ये पता लगवा सकते हैं। तभी हम देखते हैं योहान के बड़े भाई चैन को। वो दरअसल एक लस्ट डीमन था जिसे ऐसा कंगटैन ने बनाया था। हमें बताया जाता है न्यूज़ में जिस राक्षस ने टूरिस्ट को मारा था वो चैन ही था। उसके पास भी डीमंस वाली पावर थी एंड ये पावर्स उसे गंगटैन ने दी थी। एंड गंगटैन ने चैन को एक और काम दिया था, मिहो को ढूंढ के मारने का, क्योंकि गंगटैन खुद ऐसा नहीं कर सकता। इस बीच मिहो चैन का पता लगा योहान को उसका पता बता देती है और वो उसे थैंक यू कहता है एंड फिर योहान निकल जाता है उनसे मिलने, मिहो को वहीं छोड़कर। दूसरी तरफ मिहो की फ्रेंड उसे कॉल कर कहती है, मेरा फियांसे संगुन तुम्हारे घर जा रहे हैं तुम्हें रिटर्न गिफ्ट देने। हम देखते हैं संगुन गाड़ी से जा रहे थे लेकिन रास्ते में अचानक कार बंद पड़ जाती है एंड तभी कोई अनजान ताकत उन्हें समुद्र में फेंक देती है। दूसरी तरफ वैन को एक एहसास हो गया था मिहो के पास खतरा होगा तो वो वहाँ जाता है एंड तभी मिहो, वैन और बटलर जैंग तीनों ऊपर देखते हैं तो वहाँ कंगटैन के हाथ में सनगुन की लाश थी।
मिहो ये देख एकदम ट्रॉमेटाइज्ड हो गई थी क्योंकि उसकी फ्रेंड के फियांसे को उस शख्स ने इतनी बुरी तरह मार दिया। बट लजैंग मिहो को संभालते हैं एंड वैंग को पहली बार वहाँ हम डरा वो देख पा रहे थे। तभी वो कंगटैंग के पीछे जाता है। तो सब योहान चैन के डॉकयार्ड पहुंच गया था, जहाँ चैन और वो एक दूसरे से फाइनली मिल जाते हैं एंड वो उसे लेकर घर आ जाता है। उसे अंदाज़ा भी नहीं था वो एक लस्ट डीमन को घर लेकर आ रहा है। वही वैन और गंगटैन को दिखाते हैं, जब गंगटैन कहता है मैं तुमसे लड़ना नहीं चाहता क्योंकि तुम मेरे भाई हो, मेरा मकसद सिर्फ मिहो को ख़त्म करना है और तुम उसे बचा भी नहीं सकते क्योंकि पिछले जन्म में भी तुमने ही मिहो को मारा था। इसके बाद अगले दिन मिहो उन्हीं ओल्ड लेडी से मिलती है एंड वो उन ओल्ड लेडी से अपने बारे में सब कुछ जानना चाहती थी। वो लेडी बताती है तुम असल में एक वॉन जोंग हो, यानी कि एक सेंट जो इस दुनिया को फिक्स कर सकती है। मिहो पूछती है मैं कैसे? वो लेडी बताती है ये तुम्हारा पुनर्जन्म है और तुम्हें अपना अधूरा काम पूरा करना है जो तुम पिछले जन्म में नहीं कर पाई थी। इस दुनिया में कई सारे दरवाजे हैं जिनसे लस्ट डीमंस यहाँ आ सकते हैं। वो दरवाजे अब खुल गए हैं। इन वॉन जोंग यानी एक सेंट ही वो शख्स है जो उन दरवाज़ों को बंद कर सकती है एंड तुम ही वो शख्स हो जो वैन को भी ठीक कर सकती है। जैसे वैन ने मिहो को पिछले जन्म में मार दिया था, अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो लस्ट डीमंस को हमेशा के लिए वो सालों पहले ही सील कर देती। वो लेडी बताती है ये तुम्हारा रीबर्थ है, अगर तुम अवेकन हो गई तो तुम गंगटैन और सारे लस्ट डीमंस को दोबारा कैद कर पाओगी एंड तुम्हारे साथ होने से वैन भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। इसी वजह से सारे लस्ट डीमंस तुम्हारी अवेकनिंग से पहले ही तुम्हें मार देना चाहते हैं। दूसरी तरफ में दिखाया जाता है घर पे योहान जब सो रहा था तब चैन मिहो पे हमला करने जा रहा था, पर वैन ने वहाँ एक ढाल बना दी थी जिस वजह से चैन हमला नहीं कर पाता। वहाँ उसके और चैन के बीच फाइट होती है एंड अपने भाई को लस्ट डीमन बना दे योहान भी डर गया था, लेकिन इससे पहले वैन उसे मार सके कंगटैन वैन को वहाँ घायल कर देता है और कहता है या मेरे साथ हो जाओ या मैं तुम्हें अब मार दूंगा। फिर योहान चैन से मिल कहता है आप भी एक डीमन हो ना? वो कहते हैं मुझे ऐसा उस वाइट हेयर वाले आदमी ने बना दिया। तभी हमें एक फ्लैशबैक सीन दिखाई जाती है। एडॉप्ट होने के बाद उस फैमिली ने बचपन में ही चैन की लिवर ट्रांसप्लांट करवा दी थी अपने खुद के बेटे के साथ। एंड फिर जब चैन वीक हो गए तो उसे उन्होंने जंगल में छोड़ दिया एंड योहान से उन्होंने कहा कि ठीक होने के बाद वो उससे मिलेंगे एंड उसे लेकर वो दूसरे शहर चले गए। उस जंगल में एक प्रीस्ट ने फिर चैन को ले लिया एंड वो प्रीस्ट दरअसल वही सीनियर प्रीस्ट थे जिन्हें हमने कहानी की शुरुआत में देखा था। योहान ये सब जान अपने भाई के ऊपर एग्जॉर्सिज्म करता है पर काम नहीं बनता। चैन कहते हैं मुझे मार दो वरना मैं तुम लोगों के लिए खतरा साबित होऊंगा। लेकिन अगले दिन योहान मियो को सब कुछ बताकर मदद मांगता है। मियो उसकी बात मान मदद के लिए चली जाती है, लेकिन वहां चैन अपना काबू खोकर लस्ट डीमन में तब्दील हो योहान को ही हराकर मिहो को मारने जा रहे थे। तभी वैन वहां जाता है जो खुद कमजोर था, लेकिन किसी तरह वो फाइट करता है पर हार जाता है। फाइनली चैन मिहो को जान से मारने वाले थे पर योहान अपनी सोट से अपने भाई को ही मार देता है और टूट कर रोने लगता है क्योंकि वो अपने भाई को ठीक नहीं कर पाया। दूसरी तरफ देखते हैं गंगटैंग को जो अपने थ्रोन पर जाकर बैठ जाता है। वहाँ उसके सारे लस्ट डीमंस थे एंड उनमें से एक थी ब्यूमजू।
वही ओल्ड लेडी की ग्रैंड डॉटर। एंड हमें समझ आता है इसे भी गंगटैंग नहीं भेजा था उन पर नजर रखने। एंड अब तक तो बस आधी कहानी ही हुई है। इस ड्रामा का अगला पार्ट जिसमें आखिरी के छह एपिसोड होंगे वो फरवरी में रिलीज होगा, जहाँ पर हमें बाकी सवालों के जवाब मिलेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ तक की कहानी आपको पसंद आई होगी। अगर हाँ देन प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब भी। Thank you very much for watching, see you soon.